चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की अगुवाई वाली Supreme Court की संवैधानिक पीठ ने दो बालिगों के बीच सहमति से बनाए गए समलैंगिक संबंधों को अपराध मानने वाली धारा 377 को खत्म कर दिया है। Supreme Court ने धारा 377 को मनमाना करार देते हुए व्यक्तिगत चॉइस को सम्मान देने की बात कही है। Supreme Court ने इस तरह दिसंबर 2013 को सुनाए गए अपने ही फैसले को पलट दिया है। CJI Dipak Misra के साथ justice RF Nariman, justice AM Khanwilkar, justice DY Chandrachud और जस्टिस इंदु मल्होत्रा की संवैधानिक पीठ ने 10 जुलाई को मामले की सुनवाई शुरू की थी और 17 जुलाई को फैसला सुरक्षित रख लिया था। Supreme Court ने कहा कि अगर कोई कानून मौलिक अधिकारों के खिलाफ है तो हम इस बात का इंतजार नहीं कर सकते कि बहुमत की सरकार इसे रद्द करे। चीफ जस्टिस Dipak Misra की अगुवाई वाली संवैधानिक बेंच ने कहा कि वो साफ करना चाहते हैं कि वो धारा 377 को पूरी तरह से खारिज नहीं करने जा रहे हैं, बल्कि वो धारा 377 के उस प्रावधान को देख रहे हैं जिसके तहत प्रावधान है कि दो बालिग अगर समलैंगिक संबंध बनाते हैं तो वो अपराध है या नहीं।
We are all not facing stigma, discrimination from now onwards. Oh, thank you so much, Supreme Court of India. They are legalized LGBTIQ community. Thanks a lot.
हमारे लिए बहुत खुशखबरी है क्योंकि मैं ऑलमोस्ट 5 साल से ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा। हम लोग को मालूम है हम लोग ने कितना मेहनत किया है सेंसिटाइज करने के लिए, कितना होमोफोबिया झेला है, कितना आरोप झेले है, कितना मारपीट तक हम लोग ने देखा है। तो ये आज का जो स्ट्राइक डाउन है हम लोग के लिए बहुत बड़ा, बहुत बड़ा ये बोलते हैं ना सक्सेसफुल, एक मेरे पास शब्द ही नहीं है बोलने के लिए as of now, but it's very nice to see them. हमको पूरा पूरा उम्मीद हम लोग की, लाइक अभी हम लोग बहुत सारा कुछ कर सकते हैं, because हम लोग को पार्टनर्स है, लवर्स है, हम लोग कभी बाहर नहीं आ सकते, आज हम लोग खुल के बाहर आ सकते हैं। मिल गई है, एक्सेप्टेंस मिल गया है, अभी होमोफोबिया ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा, अभी अब रोज ताने सुनने को नहीं मिलेंगे।